आज की इस वीडियो में हम करेंगे यूनिट टू सॉल्यूशंस का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक और वो है Raoult's Law. और Raoult's Law के साथ साथ हम vapour pressure के बारे में भी इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। Vapour pressure of liquid solutions. तो यहाँ पर दो चीज़ें हैं जो हमें पहले पता होनी चाहिए कि लिक्विड सॉल्यूशंस क्या होते हैं और vapour pressure क्या होता है। पहले हम जानते हैं कि लिक्विड सॉल्यूशंस किन्हें कहते हैं। Liquid solutions are formed when solvent is a liquid. जैसा कि हम पहले से ही जानते हैं कि जैसा सोलवेंट होता है वैसा ही सॉल्यूशन बनता है। अगर हम लिक्विड सोलवेंट लेंगे तो सॉल्यूशन भी लिक्विड बनेगा और उसमें जो सोल्यूट है वो गैस, लिक्विड और सॉलिड कुछ भी हो सकता है। लेकिन इस वीडियो में या इस सेक्शन में हम सिर्फ दो तरह के सॉल्यूशंस के बारे में स्टडी करेंगे। एक है लिक्विड इन लिक्विड सॉल्यूशंस और दूसरे हैं सॉलिड इन लिक्विड सॉल्यूशंस। ठीक है, और इन सॉल्यूशंस में एक या एक से ज़्यादा जो कंपोनेंट है वो वोलेटाइल हो सकता है। Such solution may contain one और मोर वोलेटाइल कंपोनेंट। वोलेटाइल का मतलब क्या हो गया? जो इवेपोरेट हो सकते हैं उन्हें कहते हैं वोलेटाइल। जैसे कि जिनके वेपर्स बन सकते हैं उन्हें कहते हैं वोलेटाइल कंपोनेंट्स। जैसे पानी वेपर में बन के भाप बन के उड़ जाता है, तो इसी तरीके से उसे वो भी मतलब एक वोलेटाइल कंपोनेंट है। दूसरा, generally the liquid solvent is volatile. और दूसरी खास बात यह है कि जो लिक्विड सॉल्वेंट होगा वो वोलेटाइल जरूर होगा। और दूसरा जो है सोल्यूट मे और मे नॉट बी वोलेटाइल, वो हो भी सकता है और नहीं भी। अगर लिक्विड इन लिक्विड सॉल्यूशन है फिर तो वो वोलेटाइल होगा, लेकिन अगर सॉलिड इन लिक्विड है तो उसमें जो सॉलिड है वो तो वोलेटाइल नहीं हो सकता। तो इस केस में जो सोल्यूट है वो वोलेटाइल नहीं होगा। ओके, अब हम जानेंगे vapour pressure क्या आता है। Vapour pressure को जानने के लिए हम एक वीडियो देखेंगे और समझेंगे कि vapour pressure क्या होता है। ध्यान से देखनी है आप सबने ये वीडियो। ओके, तो ये हमने एक सबसे पहले एक कंटेनर ले लिया है, उसमें हमने पानी डाला हुआ है और कंटेनर को हमने कर दिया है सील। ओके, तो जैसे ही हम अभी इसमें पानी डालेंगे इन एट द बिगिनिंग, स्टार्टिंग में अभी कोई वेपर नहीं बन रहे हैं। थोड़ी देर के बाद वेपर्स बनने शुरू हो जाएंगे और जो वेपर्स बनेंगे उस प्रोसेस को हम कहेंगे इवेपोरेशन हो रही है। ठीक है, जैसे कि अभी आपको दिखाई देगा, तो ये देखिए <clears throat> वेपर्स बनने शुरू हो गए और ये जो वेपर्स के पार्टिकल्स बन रहे हैं ये कंटेनर की दीवार से टकरा भी रहे हैं, तो ये उसके ऊपर प्रेशर भी डाल रहे होंगे। और दूसरी जो चीज़ है हमें ध्यान देनी है वो ये कि जो वेपर्स बने हैं वो वापस पानी में भी कन्वर्ट हो रहे हैं। ये जो प्रोसेस है जिसमें वेपर वाटर से टकरा के वापस वाटर में कन्वर्ट हो रहे हैं उसे हम कहते हैं कंडेंसेशन। ओके, तो यहाँ पर एक और चीज़ समझनी है कि जब हमने शुरुआत में पानी रखा तो वेपर्स थोड़े बने और उस समय कंडेंसेशन नहीं हो रही थी। ठीक है, तो लेकिन जैसे जैसे वेपर्स ज़्यादा अमाउंट में बनते गए वैसे वैसे वेपर्स वापस कंडेंस होके वाटर में भी कन्वर्ट होते रहे। मतलब जैसे जैसे इवेपोरेशन बढ़ी वैसे वैसे धीरे धीरे कंडेंसेशन प्रोसेस भी बढ़नी शुरू हो गई। और एक टाइम ऐसा आएगा जब कंडेंसेशन प्रोसेस इवेपोरेशन प्रोसेस के बराबर हो जाएगी। ओके, एक तो चीज़ ये ध्यान रखनी है। इस समय पे ये जो सोल्यूशन होगा वो किसमें पहुँच जाएगा? इक्विलिब्रियम में पहुँच जाएगा। दूसरी बात आपने ध्यान रखना है, इक्विलिब्रियम जब आ जाएगा तो जो नंबर ऑफ वेपर पार्टिकल्स हैं वो कांस्टेंट हो जाएँगे। मतलब कि इवेपोरे जब इक्विलिब्रियम आ गया तो उस टाइम अगर पार्टिकल 50 हैं तो उसमें वो 50 ही रहेंगे। 50 में से अगर 10 वापस पानी में कन्वर्ट होंगे तो फिर 10 पानी से वापस वेपर में भी कन्वर्ट हो जाएँगे। मतलब इक्विलिब्रियम पे जो नंबर ऑफ वेपर पार्टिकल्स हैं वो कांस्टेंट हो जाएगा। ये कहें कि अमाउंट ऑफ वेपर्स जो है वो कांस्टेंट हो जाता है। तो ये दो तीन बातें आपने ध्यान रखनी है, ठीक है। दूसरी खास बात यह है कि जब हमने सिर्फ एक ही कंपोनेंट लिया है, मतलब सिर्फ वाटर लिया है, तो यहाँ पर जो हमारा वेपर बनेगा उसे हम कहेंगे vapour pressure of pure component. Okay, suppose मैं कहता हूँ कि जो हमारा वाटर है उसको मैंने कंपोनेंट वन कह दिया, तो उसका जो vapour pressure होगा वो पी वन नोट से डिनोट होगा। जो vapour pressure of pure component होता है उसके ऊपर हम नोट लगाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम कहें कि यहाँ पर हमारा आ, सिंपल एक कंपोनेंट ना होके, मतलब एक ही प्योर सॉल्वेंट ना होके एक मिक्सचर है, सॉल्यूशन है, तो उसमें नेचुरल सी बात है दो कंपोनेंट होंगे, तो जो ऊपर जो वेपर्स बनेंगे वो भी दोनों के बनेंगे। समझ आ रही है मेरी बात? तो जब दोनों के बनेंगे तो ऊपर जो वेपर्स होगा वो भी एक मिक्सचर बना लेंगे, उसमें एक कंपोनेंट का जो प्रेशर होगा उसे उसका हम कहेंगे पार्शियल प्रेशर, और पार्शियल प्रेशर को हम बिना नोट के लिखते हैं। जैसे कि ये फर्स्ट कंपोनेंट का पार्शियल प्रेशर हो गया, partial vapour pressure of P one, और ये हो गया partial vapour pressure of second component that is P two. I hope आपको समझ आ गया होगा। यहाँ पर हमने एक तो vapour pressure समझा कि जब इक्विलिब्रियम आ जाता है उस टाइम पे जो वेपर्स प्रेशर लगाते हैं उसे हम कहते हैं vapour pressure of component, ठीक है। और जो प्योर कंपोनेंट का vapour pressure होता है उसके लिए हम क्या लगाएँगे ऊपर नोट। अगर पहले कंपोनेंट का देख रहे हैं तो पी वन नोट, दूसरे का देख रहे हैं अगर प्योर कंपोनेंट लिया हुआ तो पी टू नोट, ठीक है। और जब मिक्सचर लिया हुआ है हमने उसमें जो एक का पार्शियल vapour pressure होगा उसे हम पी वन से लिखेंगे और दूसरे का जो पार्शियल vapour pressure होगा उसे हम पी टू से लिखेंगे। तो ये सारी बातें आपने इसके अंदर समझनी है, इसको आप दोबारा भी देख सकते हैं और अगर फिर भी समझ नहीं आती तो आप मुझे कमेंट करना, मैं दोबारा से भी समझा दूँगा, ठीक है। चलिए तो अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट उस पे, नेक्स्ट स्लाइड पे। यही चीज़ हम अब लिख के समझेंगे कि क्या कुछ इसका मतलब है। तो vapour pressure, if a pure liquid is taken in a vessel at a particular temperature, मतलब एक फिक्स टेम्परेचर पे हमने कोई भी वेसल में प्योर लिक्विड ले लिया, then water start evaporating and its vapours are formed in the space above the liquid. मतलब कि जैसे ही हम पानी लेंगे, कंटेनर को बंद करेंगे और उसमें वेपर्स बनने शुरू हो जाएँगे, और कहाँ पे बनेंगे, जो ऊपर खाली जगह है, empty space, space above the liquid.
दूसरी बात, the amount of vapour form keeps on increasing. शुरुआत में क्या होगा, वेपर्स ज्यादा बनते रहेंगे, लेकिन थोड़ी देर के बाद जब इक्विलिब्रियम आ जाएगा, ultimately the amount of vapour form become constant, उनका जो नंबर है वो कांस्टेंट हो जाएगा। ऐसा कब होगा? This is because an equilibrium is attain. एक इक्विलिब्रियम अटेन हो गया, और इक्विलिब्रियम किस किस के बीच में हुआ है? Rate of evaporation and rate of condensation. At the equilibrium the rate of evaporation become equal to the rate of condensation. ठीक है, एक तो ये बात ध्यान रखनी है आपने। दूसरा, the pressure exerted by vapour at this equilibrium is called vapour pressure. और इस इक्विलिब्रियम पे वेपर्स जो बने हैं वो जो भी प्रेशर लगाएँगे उसी को हम क्या कहेंगे, उसका vapour pressure. तो हम vapour pressure की डेफिनेशन कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। Vapour pressure of a liquid और solution is the pressure exerted by the vapours in equilibrium. Pressure exerted by the vapours in equilibrium with the liquid और solution at a particular temperature. Simple सी बात है, I hope आपको समझ आ गया होगा। तो एक दो बार पढ़ें इस स्लाइड को, सबको समझ आ जाएगा। तो अब हम बात करेंगे, अब यही vapour pressure हम, हम्म, जानेंगे, और किसके बारे में, पहले हम देखेंगे लिक्विड इन लिक्विड सॉल्यूशंस के बारे में, vapour pressure of liquid in liquid solution. और इसको हम एक और टॉपिक के अंडर स्टडी करते हैं, और वो है Raoult's law for volatile solute. तो Raoult's law कैसे और क्या कुछ बताता है, चलिए देखते हैं। Let us consider a binary solution. मान लेते हैं कि हमने एक बाइनरी सॉल्यूशन ले लिया है जिसमें दोनों वोलेटाइल लिक्विड हैं, मतलब कि यहाँ पर, अ, जो सॉल्यूशन है वो लिक्विड इन लिक्विड है और दोनों ही वेपर्स में कन्वर्ट हो रहे हैं, और उनको हमने किससे डिनोट कर दिया, denote the two component as one and two. एक कंपोनेंट को वन कह दिया, दूसरे को टू कह दिया। Okay, when taken in a close vessel, अगर हम उसको बंद वेसल में लेंगे तो both the component would evaporate and eventually an equilibrium would be establish. तो नेचुरल सी बात है कि दोनों वेपर, दोनों कंपोनेंट के वेपर बनेंगे और थोड़ी देर के बाद एक इक्विलिब्रियम आ जाएगा, और किस किस के बीच में होगा, establish an equilibrium between vapour phase and the liquid phase. Okay, let the total vapour pressure at this stage be P total. ऊपर जो वेपर्स बने हैं सॉल्यूशन के ऊपर जो बने हैं वेपर्स, उनका जो टोटल प्रेशर है क्या मान लिया हमने, पी टोटल। और एक जो कंपोनेंट है उसका जो, अ, प्रेशर है, vapour pressure है, उसको हमने कह दिया P one and P two. तो P one and P two क्या है, P one and P two be the partial vapour pressure of the two component one and two. ठीक है, और जो ये P one and P two है किस पे डिपेंड करता है, उनके मोल फ्रैक्शन, मतलब अमाउंट ऑफ सब्सटेंस पे डिपेंड करेगा। जितना ज्यादा उनका मोल फ्रैक्शन होगा उतने ही ज्यादा उसके वेपर्स बनेंगे। तो these partial pressures are related to the mole fraction of x1 and x2 of the two component 1 and 2. ठीक है, तो बात ध्यान रखने की, जैसे ही सॉल्यूशन के ऊपर वेपर्स बनेंगे वो होंगे, वो जो मिक्सचर में जो वेपर्स होंगे एक कंपोनेंट का पार्शियल vapour pressure होगा, और वो किस पे डिपेंड करेगा, उसके मोल फ्रैक्शन पे डिपेंड करेगा। और यही बात किसने बताई, Raoult's ने बताई, और उसने अपना लॉ दिया। The French chemist Francois Martin Raoult in 1886 gave the quantitative relationship between them.
किस किस के बीच में दिया था रिलेशनशिप? vapour pressure या पार्शियल vapour pressure और मोल फ्रैक्शन के बीच में। And this relationship is called as the Raoult's law और इसी को हम क्या कहते हैं? Raoult's law और इसकी डेफिनेशन देखते हैं। For a solution of volatile liquid the partial vapour pressure of each component in the solution is directly proportional to its mole fraction. मतलब वही बात है जो हमने अभी पढ़ी, सिर्फ अब ये स्टेटमेंट बन गई इसकी कि भाई एक सॉल्यूशन के ऊपर जो vapour pressure है, टोटल vapour pressure है, उसमें जो एक कंपोनेंट का पार्शियल vapour pressure है वो किस पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? उसके मोल फ्रैक्शन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। The partial vapour pressure of each component in the solution is directly proportional to its mole fraction. और इसे हम कैसे लिखेंगे? For first component P1 is directly proportional to x1। और अगर हम यहाँ पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के साइन को हटाते हैं तो हम क्या लगाते हैं? कांस्टेंट लगाते हैं। और यहाँ पर हम कांस्टेंट क्या ले रहे हैं? Vapour pressure in pure state. जब वो हमने प्योर कंपोनेंट लिया हुआ है तो जो उसका vapour pressure होगा वो P1 not से डिनोट करेंगे, ठीक है। और ये क्या है? Where P1 naught is the vapour pressure of pure component 1 at the same temperature, ठीक है। सेम ऐसे ही हम सेकंड कंपोनेंट के लिए लिखेंगे P2 is equal to P2 naught x2, ठीक है। तो ये दो इक्वेशंस बन गई हमारी, जिसमें हमने यहाँ पर इस दूसरी इक्वेशन में P2 not क्या है? This is the vapour pressure of the pure component 2, okay. अब अगर हम आगे देखें तो टोटल vapour pressure जो कि हमें बताएगा डाल्टन्स लॉ, तो according to Dalton's law of partial pressure the total pressure P total over the solution phase in the container will be the sum of the partial pressure of the two components. मतलब कि नेचुरल से टोटल किसके बराबर होगा? दोनों जो कंपोनेंट है उनका जो vapour pressure है उनके सम के बराबर होगा, जिसे हम कैसे लिख सकते हैं? P total is equal to P one plus P two, okay. तो P1 और P2 की वैल्यू हम यहाँ पर क्या करेंगे? पुट कर देंगे। Substituting the values of P1 and P2 we get P total x1 P1 naught plus x2 P2 naught, okay. अब हमें पता है कि x1 plus x2 किसके बराबर होता है? x1 plus x2 बराबर होता है 1 के, ओके। यूनिटी मोल फ्रैक्शन में हमने पढ़ा था। तो x1 की वैल्यू हम क्या लिख सकते हैं? 1 माइनस एक्स टू। तो यहाँ पर अगर हम x1 की जगह पर 1 माइनस एक्स टू रख दें तो हमारी इक्वेशन क्या बन जाएगी? ये कुछ ऐसी बन जाएगी। अब इस हम P1 को अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो फिर हमारा क्या बन जाएगा? ये देखो, ये बन गया हमारा, ठीक है। इसको हमने P1 को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया। अब हमने क्या किया, इनको अरेंज रीअरेंज कर लिया, इसको हम बाद में ले गए और इसको हमने पहले लिख दिया और फिर हमारी इक्वेशन बन गई ये वाली। ऐसा क्यों किया? ताकि इन दोनों में से x2 common आ जाए और नेक्स्ट हमारी जो इक्वेशन बनेगी क्या बनेगी? फाइनल इक्वेशन। ये हो गई हमारी इक्वेशन नंबर फाइव। ये ध्यान रखनी इक्वेशन नंबर फाइव, इसकी हमें जरूरत पड़ेगी आगे भी। तो P total is equal to P one naught plus P two naught, यहाँ से आ गया हमारा ये, ठीक है, x2 common निकल गया। तो ये बन गई हमारे Raoult's law की इक्वेशन, इसको आपने अच्छे से समझना है। और यहाँ पे हमें कई बातें पता लगेंगी इसके बारे में, ठीक है। पी टोटल किसके किससे रिलेटेड हो रहा है? मोल फ्रैक्शन से। अब यहाँ पर एक और बात ध्यान रखनी है कि जैसे हमने x1 की वैल्यू रखी थी, वैसे ही हम चाहते तो x2 की वैल्यू भी रख सकते थे। X2 की वैल्यू क्या बनती? वन माइनस एक्स वन। अगर हम ये रखते तो यहाँ पर x1 आ जाता। मतलब कि जो टोटल vapour pressure है वो दोनों के मोल फ्रैक्शन से रिलेटेड है, ठीक है। चाहे तो हम वो कंपोनेंट वन से निकाल लें, चाहे वो कंपोनेंट टू से निकाल लें। यही सारी बातें आगे समझाई जाएँगी, तो इसलिए इस इक्वेशन को अच्छे से ध्यान रखना है फिफ्थ को। और आगे देखते हैं। Since P1 and P2 naught are constant, ये दोनों तो कांस्टेंट है क्योंकि अभी हमने डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के साइन हटाया था तभी तो लगाए थे, ये दोनों कांस्टेंट है। Therefore the total vapour pressure is a linear function of the mole fraction x1 और x2। तो जो टोटल vapour pressure है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया? Mole fraction of any one of the component, that is x1 और x2। Thus a straight line should be obtained when a P total is plotted against x1। तो हमें क्या मिलनी चाहिए? एक स्ट्रेट लाइन मिलनी चाहिए जब हम P total को किसके साथ, किसके सामने ड्रॉ करेंगे? x1 और x2 के अगेंस्ट ड्रॉ करेंगे, मतलब जब हम ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो। तो चलिए देखते हैं वो ग्राफ। ये है वो ग्राफ। अब इसको आपने ध्यान से समझना है। देखिए तो इस ग्राफ में हमारे पास तीन लाइनें हैं। एक तो लाइन ये है डॉटेड लाइन, दूसरी डॉटेड लाइन ये है, और तीसरी जो लाइन है वो सॉलिड लाइन है, ठीक है। ये तीनों किस किस को डिनोट कर रहे हैं? ये जो लाइन है ये डिनोट कर रही है vapour pressure of component one, ठीक है। और ये वाली जो लाइन है ये डिनोट कर रही है vapour pressure of component two, okay. और ये जो तीसरी लाइन है ये टोटल vapour pressure को डिनोट कर रही है, शो कर रही है, ओके। तो अब यहाँ पर क्या समझना है, देखिए इस पॉइंट पे यहाँ पर जो x1 की वैल्यू है वो है वन, मतलब कि यहाँ पर जो हमारा सॉल्यूशन है उसमें सिर्फ एक ही कंपोनेंट है। x1 क्या है वन, x2 की वैल्यू क्या होगी जीरो, मतलब दूसरा कंपोनेंट है ही नहीं है इसके अंदर, इस समय सिर्फ सॉल्वेंट है। तो इस टाइम पे इसका जो vapour pressure है वो क्या है, प्योर कंपोनेंट का vapour pressure P one naught के बराबर है, ओके। और जैसे जैसे हम इसकी कंसंट्रेशन को कम करते जाएँगे तो इसका vapour pressure कम होता जा रहा है, देख रहे हो vapour pressure कम होता जा रहा है। और जब इसकी कंसंट्रेशन हो जाएगी जीरो तो vapour pressure भी कितना हो जाएगा जीरो, ठीक है। ये तो हो गया फर्स्ट कंपोनेंट के लिए। दूसरे कंपोनेंट के लिए देखें तो यहाँ पर x2 की वैल्यू जीरो है, तो ये वाली जो लाइन है यहाँ पे जीरो पे है। जैसे जैसे हम इधर जा रहे हैं तो x2 की वैल्यू बढ़ती जा रही है, तो इसका vapour pressure भी बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो समझ आ गया ग्राफ कितनी मतलब इजीली ये चीज समझाई हुई है, आपको आराम से समझ आ जाएगी। दूसरी बात कि जो ये थर्ड लाइन है ये शो कर रही है vapour pressure of solution, तो वो किसके बराबर होगा, P1 not से P2 not. ये जो लाइन जा रही है ये है vapour pressure of solution के बराबर, ठीक है। तो इसके बारे में अभी हम आगे और भी पढ़ते हैं। A plot of P1 और P2 versus the mole fraction x1 and x2 for a solution give a linear plot. पहली बात ये ध्यान रखनी है कि जो हमारा प्लॉट होगा वो क्या होगा, लीनियर प्लॉट होगा, ठीक है। और दूसरी खास बात, similarly the plot line number three, ये जो तीसरी लाइन है this is also linear, okay. ये बात भी हमें ने देख ली भी लीनियर है, इसमें कोई कर्व नहीं है, ठीक है, लीनियर है, सीधी लाइन है, ओके। और इंपॉर्टेंट बात, the minimum value of P total, जो इसकी कम से कम वैल्यू है वो किसके बराबर है, mole fraction of, sorry vapour pressure of फर्स्ट कंपोनेंट के बराबर है इन प्योर स्टेट, ठीक। And the maximum value is equal to the vapour pressure of second component in pure state. मतलब P one naught minimum value होगी सॉल्यूशन की और पी टू नॉट जो है वो मैक्सिमम वैल्यू होगी सॉल्यूशन की। ये चीज़ अभी आपको हो सकता है थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगे, लेकिन इसमें बस यही ध्यान रखना है कि जो हमारा टोटल vapour pressure है वो किस पे डिपेंड करता है, मोल फ्रैक्शन ऑफ बोथ, दोनों के दोनों के मोल फ्रैक्शन पे डिपेंड कर रहा है। यहाँ से ये बात भी हमें पिछली जो बात थी वो भी समझ में आ गई, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इन चीजों से हम जो इक्वेशन नंबर फाइव हमने देखी है उससे हमें कुछ और इंपॉर्टेंट बातें पता चलेंगी। Conclusion can be drawn from equation number five. Number one, total vapour pressure over the solution can be related to the mole fraction of any one component. ठीक है, मतलब जो टोटल vapour pressure है वो किसी भी कंपोनेंट पे डिपेंड कर सकता है। इक्वेशन नंबर फाइव आई हो आप, आपको ध्यान होगी, ये देखिए ये है इक्वेशन नंबर फाइव। तो इसमें यहाँ पर एक्स टू आया हुआ है ना, ठीक है। तो एक्स टू जो है वो क्या बता रहा है कि भाई यहाँ पे पी टोटल जो है वो एक्स टू पर डिपेंड कर रहा है। लेकिन मैंने अभी बताया था कि अगर हम यहाँ पर एक्स टू की वैल्यू पुट कर देते तो यहाँ एक्स वन आ जाता, मतलब पी टोटल जो है वो एक्स वन पर भी डिपेंड कर सकता है। ओके, आगे देखते हैं next point, that is total vapour pressure over the solution varies linearly with the mole fraction of the component. ये हम देख ही चुके हैं कि जो टोटल vapour pressure है वो कंपोनेंट्स पे लीनियरली वेरी करता है, ठीक है। मतलब जैसे vapour pressure कम होगा तो मोल फ्रैक्शन भी कम होगा, और अगर मोल फ्रैक्शन ज्यादा होगा तो vapour pressure भी ज्यादा होगा, ठीक है। Okay, next, depending on the vapour pressure of the pure component one and two, total vapour pressure over the solution decreases or increases with the increase of the mole fraction of the component. Natural सी बात है क्योंकि टोटल vapour pressure डिपेंड करता है कंपोनेंट्स के vapour pressure पे। अगर उनका मोल फ्रैक्शन कम या ज्यादा होगा तो क्या होगा, vapour pressure भी कम या ज्यादा हो जाएगा। जैसे कि एग्जाम्पल में दिखाया हुआ है या फिगर में दिखाया हुआ है, for example in the above figure the line three slope upward from left to right. अगर हम लेफ्ट टू राइट जाएं तो जो लाइन है वो ऊपर की तरफ जा रही है, और अगर हम राइट टू लेफ्ट आएं तो वो कहाँ जा रही है, डाउनवर्ड की तरफ जा रही है, जैसे कि आप इस फिगर में देख सकते हैं, ये देखिए, ठीक है ना। तो यहाँ से लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो ऊपर जा रही है, और, अ, राइट से लेफ्ट आ रहे हैं तो नीचे की तरफ आ रही है। तो ये किस पर, मतलब बढ़ भी रही है घट भी रही है, जैसे जैसे मोल फ्रैक्शन में चेंज आ रहा है वैसे वैसे इस पे भी चेंज आ रहा है। चलिए तो आगे देखते हैं अब हम the composition of vapour phase. जो ऊपर वेपर्स हैं उनकी जो कंपोजिशन है इक्विलिब्रियम में, that can be determined by the partial pressure of the component, ठीक है। वो भी हम मेजर कर सकते हैं, अभी वहां पर जो वेपर फेज है उसमें किसका कितना, अ, पार्शियल प्रेशर है, और वो भी डिपेंड करता है किस पर, अभी हम देखते हैं। तो इसको हम पता लगा सकते हैं उनके पार्शियल प्रेशर से। P one is equal to Y one P total and P two is equal to Y two P total, ठीक है। तो vapour pressure of one component is equal to Y one P total. Y one and Y two क्या है, mole fraction in the vapour phase. Okay, चलिए, तो इन्हीं क्वेश्चन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। अगर हम वाई वन की वैल्यू निकाल रहे हैं तो पी टोटल जो है वो नीचे चला जाएगा और ये बन गया हमारा P one by P total, और वाई टू की वैल्यू निकाल रहे हैं तो P two by P total. Okay, देखेंगे एक न्यूमेरिकल, सॉल्व न्यूमेरिकल है, एग्जाम्पल 2.5 है, ये एनसीईआरटी की बुक में भी सॉल्व दिया हुआ है। Vapour pressure of chloroform CHCl3 and dichloromethane CH2Cl2 at 298 Kelvin are 200 millimeter Hg and 514 millimeter of Hg respectively. Calculate the vapour pressure of the solution prepared by mixing 25.5 gram of CHCl3 and 40 gram of CH2Cl2 at 298 Kelvin.
And mole fraction of each component in the vapour phase. तो दो चीज़ें हमें निकालनी है, vapour pressure of solution जो हमने ये दोनों इस अमाउंट में मिला करके बनाया है, और एक mole fraction of each component in vapour phase जो अभी वाई वन वाली वाई टू वाली हमने इक्वेशन की थी उससे निकलेगा। चलिए तो सबसे पहले देखते हैं कि हमें क्या कुछ चाहिए। तो molar mass of C H two C L two चाहिए होगा, जो कि हमने यहाँ पर निकाल लिया, आ गया है 85। इसी तरीके से molar mass of C H C L three हमें चाहिए होगा, वो हमने निकाल लिया है 119.5 ग्राम पर मोल। ओके, तो ये दोनों चीज़ें हमने निकाल ली। अब देखते हैं number of moles of C H two C L two, मतलब डाइक्लोरो मिथेन के जो नंबर ऑफ मोल्स हैं उसका मास दिया हुआ है हमें 40 ग्राम, ठीक है। तो उसके हमने डिवाइड बाई 85 करके हमने नंबर ऑफ मोल्स निकाल लिए, और सेम इसी तरीके से हमने किसके निकाल लेने हैं, क्लोरोफॉर्म के, सी एच सी एल थ्री के, और वो आ गए हमारे 0.213, ठीक है। ये नंबर ऑफ मोल्स भी हमने निकाल लिए। तो टोटल नंबर ऑफ मोल्स कितने हो गए हमारे, दोनों का सम कर दिया 0.683 मोल्स हो गए। तो एक्स मतलब मोल फ्रैक्शन हमने निकाल लिया, अब किसका, पहले वाले का निकाल लिया, डाइक्लोरो, डाइक्लोरोमीथेन का निकाल लिया, तो 0.47 by total number of moles 0.683, जो कि आ गया 0.688। इसी तरीके से मोल फ्रैक्शन ऑफ हमने क्लोरोफॉर्म भी निकाल लिया, वो माइनस कर दिया हमने 100 में से, तो 0.312 आ गया आराम से। तो अब हमने इक्वेशन लगानी है जो हमें फिफ्थ नंबर इक्वेशन दी हुई थी, P total is equal to P one naught plus P two naught minus P one naught X two. तो हमारे पास अब जो वैल्यूज दी हुई हैं वो हम पुट करके 0.688 हमने एक्स टू की वैल्यू निकाल ली, जो C H two C L two है जो हमारा कम अमाउंट में है, ठीक है ना। तो ये हमारी वैल्यू आ गई कितनी, it will come rise to 347.9 M M H G. तो ये आ गया हमारा पी टोटल। ओके, अब हमें दूसरी चीज़ निकालनी है इन वेपर फेज। तो वेपर फेज के लिए हम इक्वेशन भी यूज करेंगे, P I is equal to, sorry Y I is equal to P I बराबर बटे में पी टोटल। ये हमने कॉमन ले लिया, अगर फर्स्ट का निकालेंगे तो वाई वन बराबर P one P by P total हो जाएगा, और सेकंड का निकालेंगे तो P two is equal Y two is equal to P two by P total हो जाएगा। तो we can calculate the mole fraction of the component in gas phase Y one. तो हमने ये फॉर्मूला पुट कर दिया, तो यहाँ पर पी सी एल टू की वैल्यू हमने निकाल ली, ठीक है ना। तो ये हमारा आया था, इसको हमने इसके मोल फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये आ गया हमारा P C H two C L two. और इसी तरीके से P C H C L three निकाल लिया और इस इक्वेशन में हमने पुट कर दिया, जो कि आ गया हमारा Y is equal to zero point eight two four C H two C L two, और similarly Y C H C L three is equal to zero point one eight के बराबर ये हमारा आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर एक बात ध्यान रखने की है कि at equilibrium vapour phase will be always rich in the component which is more volatile. जो ज़्यादा वोलेटाइल होगा वेपर फेज में उसी का ही कंपोनेंट का जो पार्ट है वो ज़्यादा होगा, ठीक है।
तो अब एक और टॉपिक है, that is Raoult's law as a special case of Henry's law. देखिए अकॉर्डिंग टू Raoult's Law हम पहले पढ़-, अभी पढ़ा हमने vapour pressure of the volatile component is directly proportional to the mole fraction of the component in the solution. और इसे हम ऐसे लिख सकते हैं P is directly proportional to X A और P A is equal to P A naught into X A. Similarly according to Henry's law partial pressure of the volatile component is directly proportional to the mole fraction. वो भी यही बात कहता है, सिर्फ इक्वेशन अलग है। तो वो इक्वेशन क्या है, P is equal to K H X A. तो दोनों में फर्क क्या है, सिर्फ और सिर्फ इक्वल, ये जो इनका कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी है उसी का फर्क है और कुछ नहीं है, दोनों सेम है। Thus Raoult's law and Henry's law are identical except that their proportionality constant are different. Thus Raoult's law become a special case of Henry's law in which K H become equal to P A naught. बस यही फर्क है। तो ये एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ध्यान से आप इसको जरूर पढ़ लें, अच्छे से समझ आ जाएगा। अब हम देखते हैं vapour pressure of solution of solids in liquid. तो अब हम vapour pressure ऑफ पहले लिक्विड एंड लिक्विड का तो देख चुके हैं, अब सॉलिड इन लिक्विड का हम देखेंगे। तो इसको एक और नाम दिया जाता है Raoult's law for non volatile solute. अब हम नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट लेंगे जिसके वेपर्स नहीं बनेंगे। तो another important class of solution consist of solids dissolved in liquid. For example sodium chloride, glucose, urea and cane sugar in water and iodine and sulphur dissolved in carbon disulphide. तो ये सब एग्जांपल्स हैं सॉलिड इन लिक्विड सॉल्यूशन के। तो some physical properties of these solutions are quite different from those of pure solvent. For example vapour pressure. तो इनकी जो, अ, प्रॉपर्टीज है इन सॉल्यूशन की पहले वालों से अलग होती है, जैसे कि vapour pressure अलग होता है। ठीक है, तो कैसे? In a pure liquid the entire surface is occupied by the molecule of the liquid. अगर हम प्योर कंपोनेंट लेंगे तो उसमें तो एक ही होगा, ऊपर वाला जो सरफेस होगा उस पर सारे के सारे उसी के कंपोनेंट या उसी के मॉलिक्यूल्स होंगे। लेकिन अगर हम नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर देंगे, if a non volatile solute is added to a solvent to give a solution, the vapour pressure of the solution is solely from the solvent. अब तो क्योंकि जो सोल्यूट है वो तो नॉन वोलेटाइल है, तो लेकिन vapour pressure किसकी वजह से होगा, सिर्फ सोलवेंट की वजह से होगा। This vapour pressure of solution at a given temperature is found to be lower than the vapour pressure of the pure solvent. लेकिन जो अब टोटल vapour pressure है जो सॉल्यूशन का है वो प्योर सोलवेंट के vapour pressure से कम होगा। क्यों कम होगा? In the solution the surface has both the solute and solvent molecule, thereby the fraction of the surface covered by the solvent molecule get reduced. Natural सी बात है कि जब हम सोल्यूट डालेंगे तो सरफेस पे कुछ सोल्यूट के भी पार्टिकल आ जाएँगे, वो तो वोलेटाइल नहीं है, तो मतलब वो सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहे हैं, सॉल्वेंट के सरफेस को कम कर दे रहे हैं, और सॉल्वेंट को कम सरफेस मिल रहा है इवेपोरेट होने के लिए, तो इसलिए नंबर ऑफ, अ, वेपर्स भी कम बन रहे हैं सॉल्वेंट के। Consequently the number of solvent molecule escaping from the surface is reduced, thus the vapour pressure is also reduced. इसे हम एक डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। देखिए तो यहाँ पर सिर्फ प्योर है, तो यहाँ सरफेस पे सारे के सारे कंपोनेंट जो हैं वो प्योर सॉल्वेंट के हैं, तो इसलिए सारे के सारे कहाँ जा रहे हैं, वेपर फेज में आसानी से जा सकते हैं।
लेकिन जब हम इसमें क्या करते हैं कि सोल्यूट डाल देते हैं तो जो ग्रीन कलर के हैं सोल्यूट पार्टिकल्स भी यहाँ पर सरफेस पे कुछ जगह ऑक्यूपाई कर लेते हैं और ये तो vapour phase में बनेंगे नहीं, तो सिर्फ सोलवेंट जहाँ जहाँ पे अवेलेबल है वहाँ से ही वेपर्स बनेंगे, जो कि नेचुरल सी बात है कम बनेंगे as compare to pure solvent. तो यही बात यहाँ पे बताई हुई है, ठीक है। The decrease in vapour pressure of solvent depend on the quantity of non volatile solute. Natural सी बात है, जितना ज्यादा हम नॉन वोलेटाइल सोल्यूट लेंगे उतने ही मतलब कि vapour pressure जो है वो कम हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो उतनी ज्यादा जगह ले लेगा। Okay, for example decrease in the vapour pressure of water by the adding 1 mole of sucrose to 1 kilogram water is nearly same to that produced by adding 1 mole of urea to the same quantity of water. कहने का मतलब ये है कि अगर सोल्यूट चाहे हम कोई भी ले लें, उनका अमाउंट अगर सेम है तो वो vapour pressure को उतना ही कम कर देगा, ठीक है, सेम अमाउंट में वो डिक्रीज कर देता है vapour pressure को। Raoult's law in its general form can be stated as, ये वही डेफिनेशन है, for any solution the partial vapour pressure of each volatile component in the solution is directly proportional to its mole fraction. तो ये इसमें कुछ खास नहीं है, लेकिन ये दो बार दी हुई है तो हमने भी यहाँ पर दो बार लिख दी है। ओके, आगे देखते हैं। In a binary solution let us denote the solvent by 1 and solute by 2। तो अब दोबारा से हमने सॉल्यूशन ले लिया सॉलिड इन लिक्विड, तो इसमें जो सोलवेंट है उसको 1 से डिनोट कर दिया और सोल्यूट को 2 से। When the solute is non volatile, अब सोल्यूट क्या है, non volatile, only the solvent molecules are present in vapour phase and contribute to vapour pressure. तो सोलवेंट ही है सिर्फ, वही vapour phase में जाएगा और vapour pressure प्रोड्यूस करेगा। Let P1 be the vapour pressure of the solvent, और vapour pressure of solvent को हमने क्या कह दिया, P1, और x1 be its mole fraction and P1 naught be its vapour pressure in the pure state. ठीक है, यहाँ पे आई लग रहा है, ये 1 मान लेना आपने, 1 है ये। Okay, then according to Raoult's law, तो Raoult's law क्या कहता है, P1 is directly proportional to x1 and P1 is P1 naught x1, ये तो हमें पता ही है Raoult's law के हिसाब से। लेकिन अगर हम बात करें solute is non volatile, thus the vapour pressure of solution will be equal to the vapour pressure of the solvent. तो अगर हम vapour pressure of solution को PS से डिनोट करें तो वो किसके बराबर होगा, सोलवेंट के, और P1 की वैल्यू हम यहाँ से पुट कर दें अगर हम, तो ये बन गया। ठीक है, तो PS is equal to P1 naught x1। Okay, तो since here P1 naught is a constant, therefore equation 11 can be written as, तो उसको भी हम ऐसे लिख सकते हैं, PS is directly proportional to x1. It means the vapour pressure, total vapour pressure of solution depends or directly proportional to the mole fraction of a solvent या component 1. Okay, और इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, vapour pressure of the solution is directly proportional to the mole fraction of the solvent. Thus, if mole fraction of the solvent in solution containing a non-volatile solute is plotted against the vapor pressure of the solution, a straight line is obtained. मतलब अगर हम PS को मोल फ्रैक्शन के अगेंस्ट प्लॉट करेंगे, uh, मतलब Mole fraction of the solvent in a solution containing a non volatile solute plotted against the vapour pressure of the solution, तो फिर हमें एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी जो कि कुछ इस तरीके से है। तो अगर आप देखें तो यहाँ पर हमें स्ट्रेट लाइन मिल रही है, vapour pressure of pure solvent ही है ये, ठीक है। Vapour pressure of pure solvent जैसे जैसे उसका मोल फ्रैक्शन बढ़ेगा वो भी बढ़ेगा, और वैसे ही सोल्यूशन का भी जो है vapour pressure बढ़ता चला जाएगा। तो ये सारा कुछ था हमारा इस वीडियो में। थोड़ा सा आ, हो सकता है कई पॉइंट्स आपको क्लियर ना हुए हों, कोई बात नहीं, वीडियो को एक दो बार और देखना, फिर भी समझ नहीं आता तो आप मुझे बताना, फिर हम इसको और अच्छे से डिटेल में जो भी टॉपिक या जो पॉइंट समझ नहीं आएगा उसी को हम एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। Okay, thank you, thank you for watching this video, thank you very much.